कि हम ले लेंगे, अमीरों का पैसा ले लेंगे और थोड़ा 90% लोगों में बांट देंगे।
अगर बात कही है वो पार्टी के कोई अध्यक्ष नहीं है, पार्टी की कोई नीति पॉलिसी के जो है हेड नहीं है। कभी कभार तो ये सब होता है, राजनीति में बातचीत होती है।
कुछ शर्म आया है?
क्या अखिलेश जी अभी तक तय नहीं कर पाए हैं कि चुनाव लड़ेंगे या नहीं लड़ेंगे? और लड़ेंगे तो भैया आखिर में अपने ही भैया से कह रहे हैं, भैया जी तुम जरा किनारे हो जाना तो हम कन्नौजे से लड़ पाएंगे, बाकी कहीं से नहीं लड़ पाएंगे। और कह रहे हैं हम अस्सी उन्यासी जीतेंगे।
हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं the debate war YouTube channel. Congress नेता सैम पित्रोदा के एक बयान पर भारत में बवाल छिड़ गया है। उन्होंने अमेरिका के इनहेरिटेंस टैक्स की पैरवी की है। उन्होंने कहा है, अमीरों से लेंगे और गरीबों में बांटेंगे। अगर किसी व्यक्ति के पास एक लाख रुपए है तो उसके मरने के बाद पैंतालीस हजार रुपए उस व्यक्ति के बच्चों को मिलेगा और पचपन हजार रुपए राज्य सरकार को देना पड़ेगा। इस तरह के उलझुलूल बातें करके आजकल कांग्रेस खुद के पैरों में कुल्हाड़ी मार रही है और उसके चमचे इसे बचाने में लगे हैं। आज की डिबेट में इसी प्रकार की हरकत समाजवादी के चाटुकार प्रवक्ता AMIK JAMAI द्वारा हो रही थी। टाइम्स now Navbharat चैनल पर एंकर NAVIKA कुमार का सौ सवाल पब्लिक का मेड डिबेट हो रही होती है, जिसमें बीजेपी के ढाकन प्रवक्ता SUDHANSU TRIVEDI और खुद एंकर NAVIKA कुमार ने कांग्रेस के साथ साथ अखिलेश यादव और डिबेट में आए हुए उसके चमचा AMIK JAMAI की बखिया उधेड़ के रख दी। वीडियो बहुत ही मजेदार होने वाली है। आपसे अनुरोध है वीडियो को आखिर तक देखें और यदि चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
आप क्रोनोलॉजी समझ लीजिए।
आप, आप, आप ठीक कह रहे हैं, लेकिन, लेकिन ये जो सैम पिट्रोडा शिकागो में बैठे हैं ये कह रहे हैं तो उसे सीरियसली नहीं लेना चाहिए।
मैदान में।
अब AMIK JAMAI जी, मैं आपसे पूछूंगी क्यों सीरियसली ना लिया जाए? क्योंकि सैम पिट्रोडा का बयान आता है आधी रात को, क्योंकि यूएस टाइम से आता है, सुबह सब लोग देख ही रहे होते हैं, तो उसके बाद प्र-, अ, कांग्रेस पार्टी की मैनिफेस्टो पे एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में राहुल गांधी क्या कहते हैं कि हम ले लेंगे, अमीरों का पैसा ले लेंगे और थोड़ा 90% लोगों में बांट देंगे। तो ये सैम पिट्रोडा ने जो कहा, राहुल गांधी वही तो नहीं कह रहे। और ले लेंगे मतलब कैसे लेंगे, यानी कि आप कोई टैक्स लाएंगे, वो टैक्स की पोल खोल दी सैम अंकल ने कि ये इनहेरिटेंस टैक्स होगा। तो कांग्रेस पार्टी किसको झुटला रही?
अ, अ, इस तरह की बातें, अ, सही कही हैं और हमारे जो, अ, झा साहब हैं उन्होंने भी कही कि देखिए इस तरह की बातें जयंत सिन्हा जी ने भी कई बार करी, अमित मालवीय ने तो बाकायदा इस पे बहुत लंबा चौड़ा बखान किया हुआ था जिसको उन्होंने डिलीट कर दिया है। और सैम पित्रोदा साहब ने कोई अगर बात कही है वो पार्टी के कोई अध्यक्ष नहीं है, पार्टी की कोई नीति पॉलिसी के जो है हेड नहीं है। कभी कभार अब देखिए ना, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को क्या क्या बोलना पड़ा, इस्लामोफोबिक स्पीच दिया उन्होंने, इलेक्शन कमीशन सहमत नहीं है ना, इसलिए चुप है।
चड्ढा समझाओ इसे।
तो ये सब होता है, राजनीति में बातचीत होती है। मुख्य मुद्दा यह है जो मैं समाजवादी पार्टी की तरफ से यहां रखने आया हूं कि प्रधानमंत्री ने इस देश के सुहेल सेठ देश को बढ़ाने की बात कर रहे थे, युवाओं की बात कर रहे थे। उन्होंने आया था चौदह में, उन्होंने बोला कि इस देश को वो दो करोड़ नौकरी देंगे। चौदह चौबीस का मतलब हो गया कि दस साल का मतलब कि बीस करोड़ नौकरी। बीस करोड़ नौकरी भारत में कहां है, किस पते पे दी है, जरा हमको भारत के लोगों को बता दीजिए। अब प्रधानमंत्री को जब यह लगा कि इस देश में दस साल का सबसे शक्तिशाली प्रधानमंत्री, विश्व का ब्रह्मांड का प्रधानमंत्री, उसको डर लग रहा है अखिलेश यादव जी के सवाल पर कि जातिगत जनगणना का मैं जवाब क्या दूं, एमएसपी पे जो किसानों के साथ धोखा दिया उस पे मैं जवाब क्या दूं, इस देश के युवाओं को जो शहरी रोजगार युवा गारंटी देने की बात थी, अखिलेश जी ने पूछा, मैं अखिलेश जी को जवाब क्या दूं, मैं किसानों के सवाल पे जवाब क्या दूं। अग्निवीर, मैं अभी पूर्वांचल रह के आया हूं मैम, आप सोचिए कि पूर्वांचल में पहले बेटियां जो है ना, उनका सपना होता था कि वो सैनिकों से ब्याह करें। ये जो ठेके की नौकरी लाए हैं अग्निवीर, बेटियां ब्याह नहीं करना चाहती हैं। सोचिए आप, इन लड़कों से, उन्हें मालूम है कि तीन साल में जनाब सड़क पे आ जाएंगे।
कुछ शर्म हया है?
तो सरकार ने किया क्या है? सरकार ने ये किया कि इस देश की दौलत पे जो 40 परसेंट रिसोर्स है इस देश का, अपने चार मित्रों में बांट दिया।
AMIK JAMAI जी, AMIK JAMAI जी, आपके सारे, आपके सारे सवाल वाजिब हैं और सुधांशु जी इसका जवाब देंगे, लेकिन मुझे सिर्फ इतना बता दीजिए, क्या आप राहुल गांधी और सैम पित्रोदा के इस वेल्थ रीडिस्ट्रीब्यूशन और विरासत टैक्स पर आप उनके साथ हैं, हाँ या ना?
जिन मित्रों के साथ सुहेल सेठ भाई भी खड़े हैं, सुहेल सेठ भाई की मजबूरी है, जो सरकार आएगी उधर से घूम जाएंगे, हमारी कोई मजबूरी नहीं है।
यस और नो?
नहीं नहीं, हम कह रहे हैं कि सैम पित्रोदा अमित शाह जी नहीं है, सैम पित्रोदा अमित शाह जी नहीं है, आरएसएस नहीं है कि जो करेंगे वो प्रधानमंत्री जी करेंगे।
तू है कौन रे?
अभी तो देश देख रहा है कि देश एक नए हाथों में आने वाला है, यूपी थ्री जैसी एक सरकार आएगी, उसका एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम आएगा, देश के लोगों की आंखों में एक सपना है, एक सपना है।
अच्छा, अच्छा, तो देश, देश नए हाथों में आने वाला और कैसे आने वाला, इसका व्याख्यान भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया। आइए पहले सुनाती हूं और सुधांशु जी आपके पास आ रही हूं। सुन, सुनिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को।
उन्होंने फॉर्मूला बनाई है कि कौन प्रधानमंत्री बनेगा। कहा जा रहा है कि ये लोग one year one PM formula बना रहे हैं, यानी एक साल एक पीएम, दूसरे साल दूसरा पीएम, तीसरे साल तीसरा पीएम, चौथे साल चौथा पीएम, पांचवें साल पांचवा पीएम। बताओ भाई क्या होगा देश का? इसका मतलब ये।
SUDHANSHU TRIVEDI जी,
देखिए प्रधानमंत्री जी मान रहे हैं इस बात को कि सरकार जा रही है, ये बहुत खुशी की बात है कि ये पूरा सूचकांक है ये।
देखिए माननीय प्रधानमंत्री जी ने तो फिर भी थोड़ी
सूचकांक है।
चलिए, एक साल इनहेरिटेंस टैक्स, अगले साल एस्टेट टैक्स, उसके बाद खून पर टैक्स।
नहीं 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 नहीं, अब मैं जवाब दे दूं।
जी
देखिए, AMIK JAMAI जी ने जो कहा सूचकांक है, उसका जरा सूचना का अंक समझ लीजिए कि अखिलेश जी अभी तक तय नहीं कर पाए हैं कि चुनाव लड़ेंगे या नहीं लड़ेंगे, और लड़ेंगे तो भैया आखिर में अपने ही भैया से कह रहे हैं भैया जी तुम जरा किनारे हो जाना तो हम कन्नौजे से लड़ पाएंगे, बाकी कहीं से नहीं लड़ पाएंगे। और कह रहे हैं हम अस्सी उन्यासी जीतेंगे। अब देखिए वो दूसरे वाले जो लड़के हैं वो पिछली बार तो लड़के भाग गए थे यूपी छोड़ के।
SUDHANSU जी, कन्नौज का ऐलान हो चुका है। डॉक्टर राम मनोहर लोहिया और सोशलिस्टों का गढ़ है।
अरे भाई मैं उसी पे तो कह,
अरे बुरे तरह से हराएंगे भारतीय जनता पार्टी को वहां से।
Are you comedy me?
अरे जनाब मैं उस,
ऐलान हो गया, आप जरा अपडेट रहा करो यूपी से।
अरे भैया सुनिए तो, वही तो मैं कह रहा हूं, उन्यासी जीत रहे थे, कौनों सीट से लड़े लेते। आप देखिए, आप बोल रहे थे मैं बीच में डिस्टर्ब नहीं कर रहा था, अपने अपने टर्न पे करिए, दर्शकों के साथ न्याय होता है, सबको अपनी अपनी बात कहने का मौका मिलता है।
अच्छा, प्रधानमंत्री दूसरा कौन है आपके कैंडिडेट?
अब वो जो दूसरे वाले लड़के हैं वो पिछली बार लड़के छोड़ के गए थे, अब इस बार तो वो हिम्मतें नहीं कर पा रहे हैं कि कहां से नामांकन भरें।
दूसरा प्रधानमंत्री कैंडिडेट कौन है भारतीय जनता डबल इंजन वाला
अब सुनिए, पहले शिवपाल जी कहे लड़ेंगे, फिर अपने बेटे को आगे कर दिए। इतनी घबराहट, इतना कंफ्यूजन तो दिखाई पड़ रहा है उत्तर प्रदेश में। और युवराज जी की जो माता जी थी, मतलब सोनिया जी, उन्होंने तो चुनाव से पहले ही राज्यसभा का रूट ले लिया।
दूसरा प्रधानमंत्री कैंडिडेट भारतीय जनता पार्टी में
और अगर इतनी कॉन्फिडेंस था जो राहुल गांधी जी कह रहे थे, पहले 180 सीटें थी, अब की 150 होंगी, तो सोनिया जी आती रायबरेली में नामांकन करके चली जाती, यहां से तो 5 लाख से जीती थी ना, तो आराम से हो जाता। तो सबको पता है कि हकीकत क्या है। और उसके बाद यह स्थिति जो आप कहने का प्रयास कर रहे हैं वो दुनिया की नजर में एकदम साफ है कि कौन किस धरातल पे खड़ा हुआ है। अब मैं इनको बताना चाहता हूं कि जो इन्होंने बात कही, यहां पर सिर्फ एक टैक्स की बात नहीं है, यहां पे बात पूरी एक मानसिकता की है। और आपने जिस प्रकार का सोशल डिस्ट्रीब्यूशन दिखाया है, तो मैं दर्शकों को याद दिलाना चाहता हूं, समाजवादी पार्टी के एक नेता थे गायत्री प्रजापति, जिन्होंने अपना पहली बार जब शपथ पत्र भरा तो उन्होंने जानते क्या किया, उन्होंने दिखाया मैं बिलो पॉवर्टी लाइन हूं, गरीबी की रेखा के नीचे, और 10 साल के अंदर 150 करोड़ की संपत्ति। अरे भाई, कौन सा इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन आपने गजब का किया। और संजय झा जी से मैं कहना चाहता हूं कि उन्होंने सैम पित्रोदा जी के लिए कहा तो वो पदाधिकारी हैं, तो चुनाव के समय सिर्फ इतना बता दें, पार्टी से पूछ के बयान दिया है या बगैर पूछे? अगर बगैर पूछे दिया है तो उन पर कार्रवाई क्यों नहीं हो, हो गई भाई? आज आप सस्पेंडेड लीडर हैं तो आपके गुरु ने तो गुरु घंटाल वाला काम किया है, तो अब तक उनका घंटा बजा दिया जाना चाहिए था। अगर आप ये इनहेरिटेंस के ऊपर ये कर देंगे तो मोटिवेशन ऑफ सेविंग कम होगा। आज भारत में आपको पता है कि personal debt to GDP ratio पूरे दुनिया में सबसे अच्छा है, 43% ऑफ द जीडीपी है। उसका कारण यह है कि लोग सेविंग ओरिएंटेड होते हैं, परंतु आप विदेश की उस मानसिकता से हैं। और मैं कहना चाहता हूं यह वो मूर्खतापूर्ण मानसिकता है, वो सनातन विरोधी मानसिकता है जो कहते हैं, सैम पित्रोदा क्या बोल रहे थे, एक ने एक बिलियन डॉलर कमाया, अब सोसाइटी क्या मिला?
बिल्कुल।
अरे जनाब मैं कहता हूं भारत में आके देखिए, गुरुद्वारे में लंगर और मंदिरों में भंडारा कहां से चलता है? या उसी से चलता है? अरे तुम्हारे देश में नहीं चलता फ्री का राशन, तुम्हारे देश में कहा जाता there can never be a free lunch, if there is a free lunch there has to be poison in it. ये पॉइजनस मानसिकता दिमाग में भरी हुई है, उस नजरिए से भारत को देख रहे हो, इसलिए तुम्हारे साथ समस्या है। इसीलिए मैंने कहा विदेशी शक्तियों का हाथ है, विदेशी सोच का हाथ है, इसीलिए अपना सत्यानाश कर रहे हैं। पर चिंता मत करिए, भारत का जो वक्त आया है, भारत की जनता प्रबुद्ध है। सोने की चिड़िया थी, सोने की चिड़िया के पर नहीं उखड़ने देंगे। आप सोने पे जितनी गिद्ध दृष्टि लगा के रखिए, अब भारत की सोने की चिड़िया की रक्षा करने के लिए एक शेर आकर खड़ा हुआ है।
मजा आया। और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूं।
दोस्तों, वीडियो में आखिरी तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप हमें कमेंट बॉक्स में ये बताएं 2024 लोकसभा चुनाव में कौन-कौन से मुद्दे हो सकते हैं। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।